नमस्कार साथियों, एक बार फिर मैं Deepankar Samaddar, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका दोस्त और बिजनेस ग्रोथ एसोसिएट। बिजनेस जबरदस्त होना चाहिए, उसके लिए मैनेजमेंट सबसे इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि हर डिसीजन का जो फ्लो है वो मैनेजमेंट से ही पूरे ऑर्गेनाइजेशन में जाता है। तो आज मैं हेनरी फेयोल के द्वारा बताए गए 14 प्रिंसिपल्स जो कि पूरे मैनेजमेंट का सार है, और अगर ये 14 प्रिंसिपल्स हम लोग फॉलो करते हैं तो सक्सेस से कोई नहीं रोक सकता। तो सबसे पहला प्रिंसिपल है division of work. Henri Fayol का ये मानना था कि जब तक हम लोग वर्क डिवाइड नहीं करेंगे, एक व्यक्ति से अगर आप चार प्रकार का काम कराने वाले हो तो किसी भी काम में प्रोडक्टिविटी या फिर एफिशिएंसी या फिर उसमें ज्यादा बेनिफिट नहीं होने वाला है। अगर आप वर्क को डिवाइड करोगे, डिवीजन करोगे और उसको स्पेशलाइज करने का मौका दोगे किसी एक या दो काम में जो कि बार-बार उनको करना पड़े, उस पर जबरदस्त प्रोडक्टिविटी आपको मिल सकती है अगर आप वर्क को सही तरीके से डिवाइड कर और उसकी ट्रेनिंग देकर वो काम सौंपे। Second principle authority and responsibility. अब क्या होता है कि हम अपने ऑर्गेनाइजेशन में सबको काम तो देते चले जा रहे हैं, लेकिन उनको अथॉरिटी नहीं दी है। कहीं पर अथॉरिटी ज्यादा दे दी है, काम कम है, तो इसको बैलेंस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप जितना काम दे रहे हो उतना काम का मतलब हो गया रिस्पॉन्सिबिलिटी, जितना रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको पूरा करने का अथॉरिटी भी हमको देना पड़ेगा, और इसका बैलेंसिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। रिस्पॉन्सिबिलिटी के अनुसार ही अथॉरिटी रहना चाहिए और अथॉरिटी के अनुसार ही रिस्पॉन्सिबिलिटी रहना चाहिए। अगर हम लोग ऑर्गेनाइजेशन बनाते समय, ऑर्गेनाइजेशन की डिजाइन बनाते समय अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी का सही डिजाइन और सही तरीके से डिफाइन कर लिए तो फिर हमारा मैनेजमेंट और काम करने में आगे दिक्कत नहीं आएगी। थर्ड पॉइंट है डिसिप्लिन। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन सही तरीके से तब चलेगा जब ऑर्गेनाइजेशन के लोगों को पता हो कि यहाँ पर हमारा जो कंपनी है, हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन है बहुत सही है, सही डिसिप्लिन से काम हो रहा है और इस चीज को हर कोई डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है, वहां पे रूल्स रेगुलेशन है और रूल्स रेगुलेशन हर कोई फॉलो कर रहा है। डिसिप्लिन हमेशा लोगों को बांध के रखता है, डिसिप्लिन लोगों को ये बताता है कि नियम हर किसी के लिए समान है और डिसिप्लिन के कारण ही लोग ज्यादा समय तक आपसे कनेक्टेड रहने की कोशिश करते हैं और रह पाते हैं, राइट। चौथा प्रिंसिपल है यूनिटी ऑफ कमांड। अगर एक ही पर्सन को एक से ज्यादा लोग अगर कमांड देने लगे, कभी असिस्टेंट मैनेजर ने भी कुछ करने बोल दिया, कभी सीनियर मैनेजर ने भी कुछ करने बोल दिया, कभी बॉस भी अपने केबिन से निकल के आके उसको डायलॉग दे दिए, अब क्या हो गया, वो बेचारा परेशान हो जाएगा क्योंकि उसको ये सारे लोग उनसे बड़े ओहदे वाले हैं, बड़े पोस्ट वाले हैं, अब किसका सुने किसका ना सुने। अगर यूनिटी ऑफ कमांड रहे, अगर ये क्लियर रहे कि किसको कौन रिपोर्ट करेगा, कौन किसके ऊपर में है, और फॉर एग्जाम्पल अगर मैनेजर के नीचे सुपरवाइजर है तो वो सुपरवाइजर उसी पर्टिकुलर मैनेजर को रिपोर्ट करना चाहिए और दो तीन मैनेजर को रिपोर्ट नहीं करना चाहिए। तो कमांड, कौन कमांड देने वाला है वो क्लियर रहना चाहिए, राइट।
पांचवा प्रिंसिपल है यूनिटी ऑफ डायरेक्शन। इसका मतलब है हमारे जितने भी वर्क फोर्स हैं और हमारे जितने भी टीम मेंबर है, सबका डायरेक्शन एक ही होना चाहिए। हमारा ऑर्गेनाइजेशन का डायरेक्शन एक ही होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में जितने भी लोग हैं सबका कुछ ना कुछ कॉमन गोल होना चाहिए, सबका मिलाकर। फॉर एग्जाम्पल, इस महीने हमारा क्वालिटी पिछले महीने से ज्यादा बेहतर होगा, इस महीने हमारा प्रोडक्शन पिछले महीने से ज्यादा होगा, इस महीने हम लोग रूल्स रेगुलेशन को 100% फॉलो करेंगे, इस महीने हमारा वेस्टेज कम से कम होगा। ऐसा हर किसी का, चाहे वो कोई भी पोस्ट में होगा उस प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में, हर कोई एक ही डायरेक्शन में काम करना चाहिए, राइट। छठवां प्रिंसिपल है subordination of individual interest to the common interest. इसका मतलब हर एक व्यक्ति का जो इंटरेस्ट है उसको कॉमन इंटरेस्ट से कहीं से कनेक्ट करना चाहिए। एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। अगर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है और मैं सारे लोगों को ये बोलता हूं कि जितने भी ये प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के मेंबर है, इस महीने अगर पिछले महीने के प्रोडक्शन से 20% ज्यादा प्रोडक्शन होता है तो सबको एक्स वाई जेड बोनस मिलने वाला है। अच्छा देखो, अब बोनस मिलना है या अप्रिसिएशन मिलना है या अवार्ड मिलना है, कुछ भी हो, लेकिन अवार्ड मिलेगा किसको? उस एम्प्लॉय को मिलेगा। लेकिन वो एम्प्लॉय काम क्यों करेगा? अपने अवार्ड के लिए। लेकिन काम किसका हो जाएगा? ऑर्गेनाइजेशन का। क्यों? प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। तो क्या करना पड़ता है? इंडिविजुअल इंटरेस्ट को कॉमन इंटरेस्ट की तरफ लेकर जाना भी मैनेजमेंट का रोल है, मैनेजमेंट की जिम्मेदारी है कि कुछ ऐसा करे कि हर एक व्यक्ति मोटिवेट हो कॉमन इंटरेस्ट के लिए काम करने के लिए, राइट। सातवां हमारा इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है रेमुनरेशन। अगर आप किसी को रखे हो अपने पास में, किसी को अपने टीम में जोड़े हो, तो हर कोई मोटिवेट होना चाहता है, हर कोई ज्यादा प्रोडक्टिव होना चाहता है, हर कोई ऑर्गेनाइजेशन में ज्यादा रिकॉग्नाइज्ड फील होना चाहता है। लेकिन हर चीज के अगेंस्ट में क्या है, हर चीज के पीछे में उसका रेमुनरेशन भी कनेक्टेड है। अगर आपने किसी से बहुत अच्छा काम करा लिया, उसको कितना भी मोटिवेशन दे दो, लेकिन उसके काम और मेहनत के अनुसार अगर आप पैसे नहीं दोगे तो वो आपके साथ में कनेक्टेड नहीं रहेगा, काम ठीक से नहीं करेगा, बहुत सारी परेशानियां हो जाती हैं। मेरा ये कहना है, आप अगर अपने एम्प्लॉइज को रेमुनरेशन का कंप्लीट प्लान बता दो, किस किस तरीके से आप रेमुनरेट करने वाले हो, रेमुनरेशन के सारे क्लॉज क्लियरली बता दो और उनको मोटिवेट भी करो कि हमा, हमारा जो Payment है इंडस्ट्री से अच्छा है, या फिर हमारा हमारे ऑर्गेनाइजेशन में बहुत ज्यादा स्कोप है, आप जितना परफॉर्म करते जाओगे उतना रेमुनरेशन मिलते जाएगा। जो रेमुनरेशन हमने आपको बताया है वो अगर आपको सूट करता है तो आप हमारे साथ ज्वाइन हो जाइए। अगर आपका प्रपोजल सही है और ट्रांसपेरेंट है, लोग जुड़ेंगे। उसके बाद आपने जो जो वादे किए अगर आप वो पूरा करेंगे, लोग लंबे समय तक जुड़े रहेंगे, राइट। आठवां इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है सेंट्रलाइजेशन। सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन का मीनिंग समझते हैं। जब भी ऑर्गेनाइजेशन में डिसीजन लेने का पावर केवल टॉप मैनेजमेंट या कुछ लोगों के पास होता है तो हम लोग बोलेंगे सेंट्रलाइजेशन है। और जब डिसीजन लेने का अथॉरिटी अलग अलग लेवल्स में भी डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है तो वो क्या हो गया, डिसेंट्रलाइजेशन। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन को थोड़ा सा मैनेज करके रखना पड़ता है। कुछ डिसीजन ऐसे होते हैं जो केवल टॉप मैनेजमेंट को ही लेने चाहिए, उसमें सबको इन्वॉल्व नहीं करना चाहिए। और कुछ डिसीजन ऐसे रहते हैं जिसमें हमारे अलग अलग लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट सबकी भागीदारी होनी चाहिए। उस जगह पे थोड़ा सा डिसेंट्रलाइजेशन अगर करेंगे तो लोगों को अपना जुड़ाव महसूस होगा, ऑर्गेनाइजेशन में उनका योगदान है ऐसा महसूस होगा और जबरदस्त ऑर्गेनाइजेशन का बैलेंस बना रहेगा। इसलिए सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन बैलेंस रहना चाहिए। नाइन्थ प्रिंसिपल है स्केलर चेन। स्केलर चेन क्या कहता है, जो टॉप मैनेजमेंट रहता है उसके बाद सबसे ज्यादा पावर रहता है, फिर उसके नीचे, फिर उसके नीचे, फिर उसके नीचे, फिर उसके नीचे, एक एक लेवल पे जैसे जाते जाएंगे पावर कम होते जाता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी थोड़ा कम होते जाता है। इसका मतलब ऑर्गेनाइजेशन का जो चेन है वो एकदम क्लियर दिखना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, कंफ्यूजिंग ऑर्गेनाइजेशन नहीं होना चाहिए कि ये किसका अथॉरिटी किसमें हमको पता ही नहीं। तो जो स्केलर चेन हायरार्की है उसमें अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी का कंप्लीट चार्ट आपके पास में होना चाहिए और वो पूरा डेमोन्स्ट्रेट होना चाहिए और उसका पालन होना चाहिए। दसवां प्रिंसिपल ऑर्डर है। ऑर्डर का मतलब ये होता है कि अगर हम लोग कोई काम कर रहे हैं और वहां पर कोई डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट में कुछ लोग हैं, तो सबको एक तरीके से हम लोगों को ट्रीट करना चाहिए, सबको सही वर्किंग एनवायरनमेंट देना चाहिए, सबको काम करने की बराबर सुविधा देनी चाहिए, बराबर टूल्स देने चाहिए और जो जो चीजें उनके काम को सक्सेस करने के लिए चाहिए वो टूल्स हम लोग को अपने साथियों को, अपने टीम मेंबर को देना चाहिए। हर वो सुविधा जो जरूरी है अपने परफॉर्मेंस के लिए, वर्क परफॉर्मेंस के लिए, वो प्रोवाइड करने का प्रिंसिपल है ऑर्डर। ग्यारहवां बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल इक्विटी। यहाँ पर जितने भी हमारे टीम मेंबर रहते हैं, जितने भी एम्प्लॉइज रहते हैं, उनको जितना हो सके उनको प्रेम से और बहुत बराबरी के भाव से बातचीत करना चाहिए और उनको ट्रीट करना चाहिए। जितना आप इक्विटी और इक्वालिटी रखेंगे लोगों को, लोगों से बातचीत करने में, कनेक्ट होने में, उतना ज्यादा आप मैनेजमेंट में सक्सेस हो रहे हैं। मानिए लोग आपसे कनेक्ट होंगे और लोगों को अपना रेस्पेक्ट फील होगा आपके ऑर्गेनाइजेशन में काम करने का, और वो उस जगह को अपना समझेंगे और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करने के लिए आगे कोशिश करते रहेंगे। बारहवां प्रिंसिपल है stability of tenure of personnel. इसका मतलब ये कि जो भी, जिस भी पोस्ट में आपने किसी को रखा है वहां पर उसको एक टेन्योर, एक लंबे समय के लिए काम कराने की योजना रखने की कोशिश करिएगा। आप थोड़ा सा लंबे समय में एक जन को किसी एक पर्टिकुलर काम में नहीं रखते हो तो क्या करेगा, उस काम को सीखेगा, उसके बाद फिर आप नए जगह डाल दोगे, फिर उसको सीखेगा, फिर नए जगह डाल दोगे, तो कहीं पर भी बेस्ट परफॉर्मेंस उसका आ नहीं पाएगा। तो स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर में दो तीन फायदे हैं। सबसे पहला क्या हुआ कि वो व्यक्ति कॉन्फिडेंट हो जाता है एक, एक समय के बाद में। दूसरा, वो और ज्यादा परफॉर्म करता है। तीसरा, अगर उनके अंडर में किसी व्यक्ति को रखोगे, नए टीम मेंबर को रखोगे, तो ट्रेनिंग देने के लिए भी बहुत अच्छा होगा। और चौथी बात यह कि लंबे समय तक आपके ऑर्गेनाइजेशन में वो रहेगा। थर्टीन प्रिंसिपल है इनिशिएटिव। इसका मतलब यह है कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी लोग हैं उनको आइडिया शेयर करने का फ्रीडम देना चाहिए। कभी भी मैनेजमेंट टॉप से हर चीज देखती है और टॉप मैनेजमेंट डिसाइड भी करती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप आइडियाज लेने में आपको कोई नुकसान नहीं है। आइडिया लेने से क्या हो जाता है, एज ए वर्कर वो कुछ ऐसी प्रॉब्लम या कुछ ऐसा आइडिया ऑर्गेनाइजेशन को दे देता है जिसके कारण ऑर्गेनाइजेशन बहुत आगे चले जाता है, या कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर लेता है, या कोई इनोवेशन की तरफ चला जाता है, या कुछ ऐसा नया प्रोडक्ट या सर्विस बना देता है जो कि रिवॉल्यूशनरी हो और ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत अच्छा हो। लास्ट प्रिंसिपल है स्पिरिट डे कॉप्स। ये क्या कहता है, कि हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन एक परिवार के जैसा है, ये कल्चर के जैसा है। यहाँ पे अलग अलग टाइप के लोग रहते हैं अलग अलग एफिशिएंसी के लोग रहते हैं अलग अलग क्वालिटी के लोग रहते हैं और ये सारे लोग मिलकर ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ाने का पूरा प्रयास करते हैं। तो इस जगह पर ऐसा कल्चर होना चाहिए जो एक दूसरे को फलने फूलने का मौका दिया जा सके। वर्क कल्चर बहुत आसान हो, वर्क कल्चर बहुत कोऑपरेटिव हो और ज्यादा से ज्यादा ऑर्गेनाइजेशन के टारगेट ओरिएंटेड हो और इस दौरान जितने भी उनके टीम मेंबर्स हैं उनको साथ में लेकर, उनके इंटरेस्ट को साथ में लेकर ऑर्गेनाइजेशन बढ़ना चाहता है। इस चीज को मैनेजमेंट अगर कन्वे कर पा रहा है अपने एक्ट के द्वारा, अपने काम के द्वारा और अपने रूल्स रेगुलेशन और अपने पॉलिसीज के द्वारा, तो ऑर्गेनाइजेशन और मैनेजमेंट जबरदस्त चलने वाला है। दोस्तों, हेनरी फेयोल ने जो प्रिंसिपल बनाई है, इसी प्रिंसिपल से ही हजारों किताबें बनी हुई है और ये चौदह प्रिंसिपल अगर आप अपने बिजनेस में फॉलो करते हैं तो मैं बता रहा हूं हंड्रेड परसेंट आप बहुत ज्यादा आगे अपने ऑर्गेनाइजेशन को ले जा पाएंगे। दोस्तों, आप जानते हैं मेरा मिशन है हमेशा आप लोगों की मदद करना और समय पर सारी जानकारी देना, तो बने रहिएगा मेरे साथ। आपका दिन जबरदस्त और शुभ हो।